और अमेठी से बड़ी कबर है जहाँ दबंगों ने यूवक को दोडा दोडा कर पीटा तो मारपीट का वीजो वारल हो रहा है पोलिस पर अभी तक कारवाई ना करने का आरो तो लाटी डंडो से पिटाई का वीडियो वारल दबंगों की दबंगई अमेची से सामने आई है तो मारपीट का ये वीडियो सामने आया है जो की काफी तेजी के साथ वारल हो रहा है तो देखे किस तरह से युवक को दोड़ा दोड़ा कर दबंगों की तरफ से पीटा जा रहा है वो आप तस्वीरों में देख रहे हैं यूबक आगे है तो पीछे दबंग उसके भागते नजर आ रहे हैं तो यह मारपीट कभी जो वारल पुलिस पर अभी तक कारवाई ना करने का आरोप जो है वो पीडित पक्ष की तरफ से लगाया जा रहा है हाला कि किस बात को लेकर यह मारपीट है यह भी अभी जानकारी सामनी नहीं आई है लेकिन इस पूरे संदर में पुलिस पर जो है लापर वाही के आरोप लग रहे हैं क्योंकि अभी तक कोई एक्शन इस पूरे मामले पर दबंगों की दबंगई पर नहीं लिया गया है और अब कालपूर से बड़ी खबर है जा होटल संचालकों में मारपीट तो दो होटल संचालकों में मामली सी बात को लेकर कहा सुनी हुई और देखते ही देखते ही जो कहा सुनी है वो मारपीट में तबदील हो गई तो दोनों के बीच इस दोरान चब करना की टंडे चले हैं पुलिस ने आरुपियों को हिरासत में ले लिया है तो दो होटल संचालकों के बीच की ये मारपीट की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं तो किस तरह से मारपीट करते हुए ये दोनों होटल संचालक नजर आ रहे हैं तो किसी छोटी सी बात को लेकर ये कहा सुनी होती है और पर कहा सुनी देखते ही देखते किस तरह से लाटी डंडो और मारपीट में तब्दीर होती है उसकी बानगी दिखाती है तस्वीर सबसे पहले नियोज स्टेट पर आप देख पा रहे हैं तो पुलिस ने आरुपियों को हिरासत मिले लिया है जुन से पूछताच यहां पर की जा रही है तो मामूली सी बात को लेकर यह विवाद शुरू हुआ था और देखते देखे किस तरह से सड़क पर यह विवाद आ जाता है और फिर मारपिट शुरू हो जाते दोनों पक्षों की तरह से लाटी डंडे एक दूसरे पर बरसाए जाते हैं और अप्रताब गर्ड से बड़ी खबर है जहां को